नमस्कार किसान भाइयों, Bhartiya Kisan में आपका तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। आज का यह टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। जैसे कि हम जानते हैं किसान भाइयों, गेहूं की बोनी अभी स्टार्ट है। अगर आप गेहूं का बहुत अच्छा उत्पादन लेना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा आपका गेहूं पके, उसमें दाना अच्छे से बने और आपको रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन मिले, इसके लिए मैं आपको आज छोटी-छोटी चार बातें बताऊंगा। अगर आप गेहूं की खेती करते समय इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा उत्पादन मिलेगा, ऐसा मैं दावे से कह सकता हूं। तो सबसे पहली बात है किसान भाइयों, जब भी आप गेहूं की बोनी करते हैं तो आपको बीज का सिलेक्शन समय के साथ करना है। आने की अगर आप 25 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक अगर आप गेहूं बोकर उसमें एक पानी घुमा देते हैं तो आपको जो लंबी अवधि वाले बीज है, जैसे कि डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन, श्री राम सुपर तीन सौ तीन, इस प्रकार की जो लंबी अवधि वाले बीज है जो करीब साढ़े तीन से चार महीने, साढ़े चार महीने के बीच में पककर तैयार होता है, इस प्रकार का बीज को आपको बोना है। क्योंकि जो बीज की जितनी ज़्यादा उम्र होती है वह उतना ही अधिक उत्पादन देता है। इसके साथ ही किसान भाइयों, अगर आप 5 नवंबर से लेकर 20 नवंबर के बीच में अगर आप बोनी करके एक पानी घुमा पाते हैं तो आपको मध्यम अवधि वाला जो बीज है, जैसे कि 322, अन्य वैरायटी जो भी मध्यम अवधि में हमारी 110 से 120 दिन के बीच में पककर तैयार हो जाती है, इस प्रकार की सीड को आपको चयन करना है, तभी आप एक अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। यदि किसान भाइयों आप 25 नवंबर से 15 दिसंबर तक यदि कोई बोनी करता है और एक पानी घुमाता है तो इसके लिए आपको कम समय अवधि वाला गेहूं का बीज है उसका चयन आपको करना चाहिए। क्योंकि किसान भाइयों, अगर आप इस समय में एक लंबी अवधि का बीज बोते हैं तो वह लास्ट में उधर मार्च 15 अप्रैल तक जाता है, जो कि हम उधर पानी नहीं बगा पाते हैं, लू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे हमारा गेहूं अच्छे से पकता नहीं और हमारा गेहूं का जो उत्पादन है वो घट जाता है। इस प्रकार से किसान भाइयों, आप बीज का जो सिलेक्शन है बहुत ही सोच समझ कर करें, समय के साथ करें। आपको बहुत ज़्यादा विचार करना है कि हम किस समय पर कौन सा बीज का हमें बोना है। इसके साथ ही किसान भाइयों, आपकी ज़मीन भी किस प्रकार की है। अगर आपकी हल्की ज़मीन है तो आप थोड़ा कम अवधि वाला बीज का चयन करें। अगर आपका मोटी ज़मीन है तो आप जो लंबी अवधि वाला बीज का भी चयन कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट में आपका 15 मार्च के बाद अगर आपका कोई भी गेहूं की वैरायटी नहीं पकती है तो उस समय हमको ज़्यादा पानी देना पड़ता है, इसलिए आप थोड़ा आपकी ज़मीन का भी ध्यान रखकर बीज का सिलेक्शन करें। दूसरी बात आती है किसान भाइयों, आपको एक अच्छा उत्पादन के लिए आपको बोने की जो विधि है उसका सही से इस्तेमाल करना है। जैसे कि हमारे कई किसान भाई छिड़काव विधि से बोनी करते हैं, कोई किसान भाई हमारे सीड ड्रिल विधि से करते हैं। ऐसे तो दोनों ही विधि हमारी ठीक है, लेकिन अगर आपके पास पानी की मात्रा भरपूर है, आप लास्ट तक अच्छे से पानी गेहूं में दे सकते हैं, तो आप छिड़काव विधि से भी बीज की बोनी कर सकते हैं। यदि किसान भाइयों आपके पास पानी की कुछ कमी है, आप लास्ट में एक पानी नहीं बगा पाते, जैसे कि मैं चार या पाँच ही पानी घुमा पाता हूँ, मार्च में मेरे पास पानी के शॉर्टेज हो जाता है, या तो मेरे पास कुआँ का माध्यम है, या फिर मैं नदी से सिंचाई करता हूँ कि लास्ट में मेरे पास पानी की कमी हो जाती है, तो आपको वहाँ पर जो बोने की विधि है वो सीड ड्रिल माध्यम से करना चाहिए। लेकिन किसान भाइयों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये भी है कि आपकी ज़मीन जो काली भुरभुरी होनी चाहिए, तभी आप सीड ड्रिल से बोनी कर सकते हैं। अन्यथा आप यदि सहरा ज़मीन में सीड ड्रिल से बोनी करते हैं तो उसमें क्या होता है, जब हम पानी देते हैं पहला पानी, तो उसमें ऊपर से कड़ा हो जाता है सहरा ज़मीन और वो हमारा बीज उग नहीं पाता। तो इस प्रकार से भी किसान भाइयों आप छोटी छोटी बातें हैं जो ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, तभी हम एक अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तीसरी बात है किसान भाइयों, अगर आप गेहूं का एक एकड़ में रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन लेना चाहते हैं तो आपको भूमि का विशेष ध्यान देना पड़ेगा। आपकी भूमि की उर्वरक क्षमता कैसी है आपको ये पता होना चाहिए। इसके लिए आप कृषि विज्ञान केंद्र जाकर अपने खेत की मिट्टी का परीक्षण करा सकते हैं। उसके आधार पर यदि आप जो भी खाद डाल रहे हैं, गोबर खाद है, वर्मी कंपोस्ट है, यूरिया है, डीएपी है, सिंगल सुपर फास्फेट या एनपीके जो भी खाद का आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसके आधार पर करेंगे तो आपको एक अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। क्योंकि किसान भाइयों यदि हमको हमारी भूमि में कौन सा पोषक तत्व कम है ज़्यादा है यदि वो पता नहीं होता है, हम एक अंदाज़ा से ही डालते रहते हैं। कभी-कभी हमारे भूमि में नाइट्रोजन फास्फोरस है, हम उसी की मात्रा डाल देते हैं, जिसका भी हमारी गेहूं की फसल में विपरीत प्रभाव देखने को मिलता है। इससे किसान भाइयों आपसे एक छोटा सा निवेदन है, आप जब भी कोई भी खाद डाल रहे हैं उससे पहले आप मृदा का परीक्षण कर लें। उसके आधार पर अगर आप खाद का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा उत्पादन मिलेगा, क्योंकि आप जो भी खाद डाल रहे हैं वो आपके पौधे की ज़रूरत के अनुसार खेत में डाल रहे हैं। ये तो हो गई किसान भाई हमारे तीन बातें। चौथी बात बहुत ही आवश्यक है और महत्वपूर्ण है। आपकी जब भी आपने आपके खेत में गेहूं की बोनी की है तो आपको समय पर पानी को देना है, यानी कि आपको समय समय पर पानी को ओलना है, ना तो आपको ज़्यादा पानी देना है ना तो कम। जैसे मैंने देखा हूँ कुछ लोग, उनकी बहुत ही मोटी ज़मीन यानी कि काली ज़मीन है और वह एक पानी देते हैं और वापस दस दिन बाद फिर पानी देते हैं।
इससे क्या होता है, हमारा पौधे का जो ग्रो है वो रुक जाता है, क्योंकि वो तुरंत पानी दे रहा है। एक नमी जो है वो ज़्यादा नमी नमी में भी हमारा पौधे ग्रो नहीं कर पाता है। ज़मीन के आधार पर आपको पानी को देना है। ऐसा नहीं कि हम 10-10 दिन में पानी दे रहे हैं और 7-8 पानी बोल दिया हमारे पास पानी की मात्रा है। नहीं किसान भाई, ऐसा नहीं करना। हमको 6-7 पानी देना है, लेकिन एक नियमित समय अंतराल पर। और किसान भाई ये भी डिपेंड करता है कि हमारी ज़मीन कैसी है। अगर आपकी पतली हल्की ज़मीन है तो हो सकता है आपको 12 से 15 दिन के बीच में एक पानी देना पड़े और लास्ट में तो 8 दिन में भी देना पड़े। तो किसान भाई आपको डिसाइड करना कि आपकी ज़मीन के अनुसार आपको समय समय पर आपको पानी देना है ताकि आपको बहुत ही अच्छा उत्पादन मिले। तो इस प्रकार से किसान भाइयों ये 3-4 बातें छोटी-छोटी है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके गेहूं के अच्छे उत्पादन बढ़ाने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही किसान भाइयों, हम फिर मिलेंगे एक नए खेती किसानी से संबंधित वीडियो को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।